BJP सरकार जब आई है तो इन्होंने दुनिया भर की जो योजनाएं हैं वो इंडिया के नाम पे रखी हैं। अभी देश के अंदर हाल ही फिलहाल में इन्होंने एक गेम का आयोजन किया जिसका नाम रखा खेलो इंडिया, और खेलो इंडिया के नाम से पूरे देश नहीं पूरे विश्व स्तर पर अलग-अलग जो क्षेत्र हैं खेल के, जैसे कुश्ती हो गया और अलग-अलग क्षेत्र हो गए, रेसलिंग हो गया, इन सब में उन्होंने यही टाइटल भेजा खेलो इंडिया के तहत हमारा भी चयन हुआ है। और पूरे विश्व के अंदर जब आप यहाँ से जाते हैं तो आपकी पहचान यही होती कि यू आर इंडियन. तो इंडियन से हमारी पहचान है। और रही बात इंडिया शब्द की, इंडिया शब्द को हटाने से ज़्यादा बेहतर है कि देश के रोजगार पर काम हो, देश की देश की जो अर्थव्यवस्था उस पर काम हो। लगभग पंद्रह हजार करोड़ का नुकसान होने जा रहा है, पंद्रह हजार करोड़ का पैसा बताया जा रहा है कि इसके बदलने में खर्च होगा। ये कोई किसी के घर की नेम प्लेट नहीं है कि आपने वहां से हटाई इसकी और उस, उस नेम प्लेट को रख दिया। पूरे देश की नोटबंदी होगी, पूरे देश की अर्थव्यवस्था पर फर्क पड़ेगा, पूरे देश के अंदर जो संसद चलती है वहाँ भी government of India, president of India, इस देश के अंदर हर कागज पर, हर दस्तावेज पर यहाँ नाम बदला जाएगा। और ये छोटी बात नहीं होती है, जब नाम बदला जाता है, कागजी कार्रवाई होती है, तो इसमें पैसा भी खर्च होता है। और तो
लेकिन मोदी सरकार ने पिछले नौ साल के दौरान जो योजनाएं लागू करी हैं देश में, जो लाए हैं योजनाएं, उसमें सब में इंडिया जुड़ा हुआ है, चाहे चाहे स्मार्ट इंडिया हो, स्किल इंडिया हो, चाहे मेक इन India हो।
इंडिया जुड़ा है, Khelo India, make in India, smart India. देखिए खुद इनको नहीं पता कि ये क्या करने जा रहे हैं। मुझे तो ऐसा लगता है इनके जो सलाहकार है ना, जैसे विवेक देबरॉय खुद वो पागलपन के बयान देते हैं, तो ऐसे बेवकूफ़ और भी सलाहकार होंगे, क्योंकि मोदी जी विपक्ष की जलन में इतने ज़्यादा जल जल रहे हैं कि वो इस देश को पूरी तरह बर्बाद करने पर तुले हुए हैं। अरे तुम आपस में खेलो ना, पक्ष विपक्ष, लेकिन इस देश को तो बख्श दो कम से कम। देश का नाम भी घसीट लिया तुमने, देश के नाम तक को चेंज करने पर आ गए हो। इसी से पता चलता है कि ये देश नहीं चला रहे हैं, ये देश की जनता के लिए देश नहीं चला रहे हैं, ना ये राजनीति कर रहे हैं, ये सिर्फ घटियापन कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ में छीटाकसी करके व्यक्तिगत लड़ाई लड़ने में पूरे देश को घसीट रहे हैं।
लेकिन अमिताभ बच्चन और वीरेंद्र सहवाग भी जो है इंडिया के विरोध में बोले हैं।
पनामा पेपर्स में, जो पनामा पेपर्स है, पनामा पेपर्स में जब लोगों की लिस्ट बनी तो उस धांधली के पैसे में अमिताभ बच्चन का नाम आया, और जब अमिताभ बच्चन जी का नाम आया तो उन्होंने फिर BJP का गीत गाना शुरू कर दिया और उनको बचा लिया, वरना देश के अंदर वो सबसे बड़े भ्रष्टाचारी निकल रहे थे। पूरी दुनिया के अंदर पनामा पेपर्स में अमिताभ बच्चन का नाम आया, क्यों? हाँ, ऐश्वर्या राय का नाम आया। ये सारा धन तुम्हारे पास कहाँ से आया? इसका मतलब तुमने देश का टैक्स चोरी किया है। देश के अंदर जो तुम टैक्स देने हो वो तुमने टैक्स चुरा करके तुमने स्विस बैंक में और दुनिया भर की जो संपत्ति खड़ी करी है, ये तुमने इस देश की जनता से लूट कर करी है। और फिर जब तुम्हारा नाम, तुम्हारे देश के बारे में बात करने की बात आती है तो तुम जो है BJP के गुण गाने लगते हो, वर्तमान सरकार के गुण गाने लगते हो। मैं सच कह रही हूँ, इस भारत से ज़्यादा एक्टर, इस भारत से ज़्यादा क्रिकेटर, इस भारत से ज़्यादा जो अलग अलग क्षेत्र के लोग हैं ना, जो आगे बढ़ जाते हैं, वो इतने सेल्फिश हो जाते हैं, वो चाटुकारिता करने में लग जाते हैं। आप देखेंगे कि ब्रिटेन के खिलाड़ी ने गरीब जनता के लिए काम किया और इंग्लैंड के खिलाड़ियों ने, इंग्लैंड के हीरो हीरोइन ने ये काम किया। यहाँ तक कि वो आम जनता के लिए गरीबों पर काम करते हैं, अपनी अपनी कमाई के पैसे भी लगाते हैं और आम जनता के मुद्दे भी उठाते हैं। लेकिन यहाँ के एक्टर, क्रिकेटर्स तो बिल्कुल बिकाऊ, एकदम बेकार बाहियात भाषण देते हैं, बाहियात फ़िल्में बनाते हैं, उन्हीं की चापलूसी करते हैं, उन्हीं के हिसाब से बोलते हैं और करते हैं।
तो क्या हिंदू राष्ट्र की तरफ बढ़ना है हम ऐसे नाम बदल बदल?
लेकिन
देखिए, हिंदू राष्ट्र की तरफ़ तो अब बढ़ना छोड़िए, जो हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे थे वो खुद अब हिंदू राष्ट्र की मांग नहीं कर रहे हैं। उन्होंने खुद हिंदू राष्ट्र वाली डाल छोड़ दी, उसको काट दिया खुद ही आरी से। अब वो हिंदू राष्ट्र की बात करने में बिल्कुल फेल हो गए। उन्हें लग रहा है कि अब हिंदू राष्ट्र हमारा कुछ होने वाला नहीं है, लोग हमारी तरफ़ आ नहीं रहे हैं, क्योंकि हिंदू राष्ट्र में जातियाँ हैं, वर्ण हैं और लोगों में नीचता है, लोगों में ऊंचता है, तो इसलिए अब वो हिंदू राष्ट्र को छोड़ चुके हैं।
लेकिन जो ये गेम है क्रिकेट विदेशी गेम है, ये अंग्रेज़ों का गेम है, और जो वीरेंद्र सहवाग जो है कह रहे हैं कि देसी भाषा अपनाइए, जो भारत को यूज़ करिए।
हाँ तो छोड़ देना। तो वीरेंद्र सहवाग, पहले तो आप ऐसा करो, जर्सी की वो वो पहन के मत जाया करो, लुंगी पहन के जो क्रिकेट खेला करो, क्योंकि हमारे देश का जो पहनावा है वो लुंगी है। और आप गिल्ली डंडा खेलो, क्योंकि हमारे देश में गिल्ली डंडा ज़्यादा खेला जाता है और हमारे देश का जो खेल है वो गिल्ली डंडा है, हॉकी है। हॉकी में क्यों नहीं गए? आपको अगर देश से प्यार था तो अंग्रेजों का गेम आपने क्रिकेट क्यों अपनाया? क्योंकि उसमें ज़्यादा धन मिलेगा आपको। आप धन कमाने के लिए उनको अपना लोगे। आप अपने बच्चों को अंग्रेजी में किसी भी कंपनी का सीईओ बनाने के लिए, किसी भी कंपनी को खड़ा करने के लिए अंग्रेजी पढ़ाओगे और देश की जनता को गुमराह करोगे, पागल बनाओगे। ऐसा दोगलापन चल जाएगा क्या? क्या लोग जानते नहीं है कि ये लोग पैसा तो कमाते हैं अंग्रेजों के नाम पे, अंग्रेजों की योजनाओं पे, अंग्रेजों के देश में जा करके, और अंग्रेजी अपने बच्चों को सिखाते हैं और देश की जनता को गुमराह करते हैं। ये दोगले ढोंगी लोग हैं, ये भगवान बन जाते हैं किसी भी चीज के, लेकिन इनसे ज्यादा करने वाला विराट कोहली, जब विराट कोहली खेलता है तो वो भगवान नहीं बन पाता, क्योंकि वो ओबीसी का है। जब इस देश के अंदर ब्राह्मण किसी भी काम को करता है, किसी काम को अंजाम देता है, सुई बराबर करता है, तो उसको पहाड़ बराबर महिमा मंडन किया जाता है। ऐसे महिमा मंडन कर करके ये लोग सर पे बिठा दिए हमारे। आज ये सर पे चढ़े हुए हमारे हमारे देश का टैक्स का पैसा खाए हुए, हमारी कमाई का खाए हुए, टैक्स के चोरी करने वाले लोग आज कह रहे हैं कि देश के अंदर से इंडिया हटा देना चाहिए। ये दोनों लोग ऐसे हैं जिन्होंने ना तो अपने देश के अंदर कभी वफादारी दिखाई, ना देश की जनता के मुद्दों पर बात करी। तो ऐसे लोगों की बात क्यों माने लोग? क्या ये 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 अब ये क्रिकेटर और एक्टर हमारे देश का फैसला करेंगे कि देश में क्या होना चाहिए? क्या देश की जनता नहीं है इस देश के अंदर?
लेकिन संविधान में भी लिखा हुआ है India India that that is Bharat.
देखिए, संविधान लगातार वकालत इंडिया की करता रहा है, भारत की करता रहा, लेकिन ये सनातनी लोग हमेशा कहते रहे हिंदू राष्ट्र, हिंदू स्थान, जबकि RSS तो हिंदू हिंदुस्तान भी नहीं बोलता, वो हिंदू स्थान बोलता कि हिंदुओं का स्थान जहां हिंदू रहते हैं, जबकि उसकी इतनी गंदी और इतनी आ, मतलब डेंजर साइकोलॉजी है, इतना गलत बयान है कि ये हिंदू स्थान है, यहाँ पर हिंदू रहते हैं, जबकि यहाँ भारत बात करता है, यहाँ क्रिश्चियन भी रहते हैं, यहाँ पर सिख भी रहते हैं, यहाँ पर जैनिस भी रहते हैं, सभी धर्मों के पंथों के लोग यहाँ रहते हैं और बड़ी शांति से रहते हैं। तो इस देश के अंदर इन्होंने हमेशा से वो बात करी है जिस बात का जो पक्ष है केवल एक वर्ग को मिलना चाहिए, एक वर्ग का बच्चा ही आगे बढ़ेगा, एक वर्ग की बीवी ही मजे की जिंदगी जिएगी, बाकी लोगों की जो महिलाएं हैं वो इनका पैर धोएंगी, इनके घरों में झाड़ू पोंछा करेंगी, इनकी गुलामी करेंगी। तो ऐसी सोच के लोगों की हमें ज़रूरत नहीं है। ये हम पे हमारे देश के ऊपर इस तरह के घटिया और गंदे बयान ना थोपें, इनके बयानों से देश का डिसीजन नहीं लिया जाएगा। लेकिन सनातन पे इन्होंने कोई बहस नहीं की, ताकि बहस होगी तो सनातन की जो बुराइयां वो बाहर निकल आएंगी, जनता को पता चल जाएंगी। इसलिए उन्होंने क्या किया, उस वक्त सनातन की बहस दबा दी गई। लेकिन अब बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर को पढ़ पढ़ के देश की जनता के अंदर जागरूकता आ गई है। अब देश की जनता से आवाज़ उठ रही है। कुछ ऐसे लीडर्स भी इस बात को बोल रहे हैं कि भाई सनातन पे बहस होनी चाहिए, सनातन के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। जिस सनातन को हम मान रहे हैं, जिसका इतना बड़ा बड़ा प्रचार हो रहा है, जिसके ऊपर सरकार चल रही है, सरकार जिस सनातन को समर्थन कर रही है, जिस पर लाखों रुपया खर्च कर रही है, जिस सनातन की पहचान के लिए सेंगोल जो संसद के अंदर स्थापित किया जा रहा है, जिस सनातन की पहचान को लेकर के जब चंद्रयान पर चंद्रयान थ्री लॉन्च हो रहा है तो उससे उसके पंडित पुजारियों से पूजा कराई जा रही है, संसद का जब उद्घाटन हो रहा है तो उनसे पूजा कराई जा रही है, हर सरकारी उद्घाटन में उनसे पूजा कराई जा रही है और ये कहा जा रहा है कि सनातन सर्वश्रेष्ठ है। अगर सनातन सर्वश्रेष्ठ है तो फिर सनातन की आ, सारी बातें सामने आनी चाहिए कि सनातन में ही आपने कहा है कि इस देश के करोड़ों लोग अछूत रहेंगे, सड़कों पे नहीं चलेंगे, मटका बांधेंगे गले में और झाड़ू लगाएंगे कमर पे ताकि उनके पैरों के निशान भी मिट जाएं। अगर सनातन ये कहता है कि जातियों को बनाए रखना, अगर सनातन ये कहता है कि केवल जनेऊधारू लोग ही ऊपर रहेंगे, वर्चस्व में रहेंगे, तो फिर ये सनातन सबके लिए अच्छा कहाँ हुआ? ये सनातन तो फिर एक एक वर्ग विशेष के लिए हो गया, जनेऊधारी लोगों के लिए हो गया, बाकी लोग कहाँ रहेंगे, उनका क्या स्थान बनेगा?
लेकिन आप कह रहे हैं कि झाड़ू बांध देते हैं पीछे, मटका टांग देते हैं गले में, ये तो कहीं अब है ही नहीं। आप कैसा आरोप लगाती हैं?
हाँ देखिए,
जातिवाद खत्म हो रहा है देश में आजकल।
जातिवाद यदि खत्म हो गया होता तो आज भी RSS का प्रमुख केवल चितपावन ब्राह्मण बनता है। अगर जातिवाद खत्म हो गया होता तो टेन परसेंट ई डब्ल्यू एस के जरिए केवल ब्राह्मणों की भर्ती बैकडोर से करी जा रही है, उसमें भी अन्य जातियां होती। और अगर जातिवाद खत्म हो गया होता तो रिजर्वेशन का बढ़ चढ़कर मुंह खोल खोल करके बड़े पैमाने पर आरक्षण का विरोध नहीं हो रहा होता। यदि जातिवाद खत्म हो गया होता तो UP की सीएम बहन कुमारी Mayawati जी को बहुत बार इस तरह से कटाक्ष किया जाता है कि दलित की बेटी है या और जातिवादी शब्दों से नीच दिखाया जाता है। तो अगर सनातन में जातिवाद जिस दिन खत्म हो जाएगा उस दिन इस सनातन का विरोध भी खत्म हो जाएगा। अगर सनातन वास्तव में लोगों को समानता की बात करता है, लोगों को सबको अधिकार देने की बात करता है, तो सनातन को हम एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हैं।